अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मेरे घर में एक छोटा सा function था। मोनू चचा जो कि मेरे दादा के सगे भाई के बेटे हैं और मेरी जो सबसे छोटी वाली चची हैं उनके सगे भाई हैं, तो उनकी बहुत क्यूट सी बेटी हुई है और उसी के अकीके का आज function था। तो आज हमारी फैमिली के सब लोग आए हुए थे और साथ में सना चची के भी फैमिली के सब लोग आए थे और फिर कुछ बाहर के जानने वाले भी आए हुए थे। और देखिए यहाँ पे मनाल बाबू के साथ टहल रही थी बाहर, उसको बाहर घूमना वैसे भी बहुत पसंद है, बस बाहर घुमाते रहो। और ये देखिए छोटी सी गुड़िया का अकीका था और माशाल्लाह सब कुछ अच्छे से हो गया था। और माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत प्यारी सी है, क्यूट सी परी है और इसका नाम मदीहा रखा गया है। एंड यहाँ ज़रा मानो की मेहंदी तो देखें, माशाल्लाह इतनी अच्छी लग रही थी छोटे से हाथ में उसकी मेहंदी। सोनी पुप्पी जब मनाल सो गई थी तब उन्होंने लगाया था और देखिए कितनी अच्छी लगी है। एंड मैं तो ये सोच रही हूँ कि इसने कैसे इतनी देर मेहंदी को रख लिया, हाथ भी नहीं हिलाया और कलर भी देखिए माशाल्लाह कितना अच्छा आया है इसकी मेहंदी का। एंड देखिए फिर खाना स्टार्ट हो गया था और खाने में मटन बिरयानी थी और साथ में स्वीट डिश में शाही टुकड़ा था। एंड देखिए सोनू चचा मोनू चचा के जो बड़े वाले भाई हैं वो बिरयानी डेग से निकाल रहे थे और गर्मी में बैठ के ये काम करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। और बाहर सब बच्चे देखिए ऊंच नीच खेल रहे थे, या बर्फ़ पानी नहीं ऊंच नीच ही खेल रहे थे मुझे लगता है। और बाकी चचा लोग खड़े थे, इनाम खड़ा था बाहर और हवा भी अच्छी चल रही थी बाहर, तो इसीलिए बहुत अच्छा लग रहा था। तो देखिए यहाँ पे नुमान चचा थे, बलीग चचा थे और इनाम था। और नुमान चचा और बलीग चचा मेरे दादा के सगी बहन के बेटे हैं और बेबी चची के भाई हैं। एंड फिर वहाँ जब function हो गया तो फिर हम लोग अपने घर आ गए और घर में देखिए लाइट भी नहीं थी और बारिश भी बहुत तेज़ होने लगी थी हमारे आने के बाद ही। एंड फिर नेक्स्ट day मुझे फ़लक के यहाँ भी जाना था ईद मिलने। और फ्रेंड्स ये वीडियो ईद के अगले दिन की है, लेकिन मुझे टाइम नहीं मिल रहा था कि मैं इसको पोस्ट कर पाऊँ, क्योंकि उसी टाइम पे मामू भी आ गए थे और फिर पापा भी थे, फिर ईद मिलने जाना इधर उधर, तो मैंने सारे व्लॉग शूट करके रखे हैं, बस मुझे इतना टाइम नहीं था कि मैं उनको पोस्ट कर पाऊँ। और देखिए नेक्स्ट day हो गया है और मैं फ़लक के यहाँ के लिए निकल गई थी।
एंड फिर उसके बाद फ़लक के यहाँ मैंने सेवई खाई, पर मैं वो शूट नहीं कर पाई। और फिर फ़लक मार्केट जा रही थी, उसको मार्केट में कुछ काम था तो मैंने कहा ठीक है मैं भी तुम्हारे साथ चलती हूँ। और फिर हम लोग मार्केट आ गए थे। ये मार्केट आलम नगर के पास में है। और काम ख़त्म होने के बाद हम लोग वापस जा रहे थे। स्कूटी हम लोग ने मार्केट के बाहर ही पार्क कर दी थी। और इधर देखें ये पूरे मटके का ठेला लगा हुआ है, मतलब मटके की पूरी शॉप है और बाकी अंदर पूरी शॉप्स हैं। और हम लोग ने रोड पे स्कूटी खड़ी कर दी थी। बाकी इधर देखिए मेन रोड है। बंद कर दे।
अरे रुको सब्र रखो यार। रुको दस रुपए का मटर ले लेना टमाटर सॉरी चलो सब्ज़ी वाला लिया हुआ। तो ये पकड़ लो।
एंड फिर फ़लक ने कुछ सब्ज़ी ली और उसके बाद हम लोग घर आ गए। और फ़लक के यहाँ जाओ तो बस खाते ही रहो। तुम क्या कर रही हो?
मैं ये देखो कैसे है। अरे तुम टेस्ट तो करो तुम करो।
तुम करो, तुम्हें ज़्यादा समझ में आएगा, मुझे सच में नहीं समझ में आएगा।
अरे तो तुम खा के तो देखो।
अरे अच्छा होगा, तुम करो ना टेस्ट। कैसा है? है? एंड फिर देखिए शाही टुकड़ा खाया, उससे पहले सेवई और छोला खाया था और उसके बाद फिर खाना खाया। और मेरे पेट में बिल्कुल भी जगह नहीं बची थी, लेकिन मुझे शाम में शिवम भी जाना था, रेस्टोरेंट जाना था, क्योंकि आज मम्मी का बर्थडे था और पापा भी थे, तो हम लोग ने प्लान किया था कि साथ में बाहर जाएंगे।
फलक आओ यार। कटोरी लेके आओ।
और इसने मुझे इतना खिलाया था कि मेरे पेट में बिल्कुल भी जगह नहीं बची थी और शाम भी हो गई थी। फिर दो तीन घंटे बाद फिर से खाना खाना। एंड फिर मैंने और फ़लक ने साथ में खाना खाया और थोड़ा ही थोड़ा खाया क्योंकि फिर शाम में जाना भी था। एंड फ़लक के भाई सऊदी से आए थे, तो देखिए फ़लक ने मुझे सऊदी की चॉकलेट्स भी दी और बहुत ही टेस्टी थी। पहचानेंगे इतना आते हैं, तुम नहीं पहचानते हमको?
कह रहे हैं हमको कैसे पहचानती हो?
तो वही तो कह रहे, तुम हमको नहीं पहचानते। अच्छा बताओ, सलाम करिए अच्छा सर, थोड़ा तेज से। वालेकुम। और फिर मैं फ़लक यहाँ से वापस आ गई और शाम भी हो गई थी, तो थोड़ी देर रेस्ट करके फिर शिवम चले गए। एंड फिर हम लोग शिवम आ गए थे और रश बहुत ज़्यादा लगा हुआ था, पर ये तो अच्छा है कि हम लोग को सीट मिल गई थी। जब हम लोग रात में आते हैं शिवम तो रात में ऐसे ही रश रहता है क्योंकि सब लोग ही, ज़्यादातर लोग डिनर करने ही आते हैं रेस्टोरेंट में। तो हम लोग को कभी कभार तो ऐसा होता है कि सीट के लिए थोड़ा सा वेट करना पड़ता है, लेकिन आज आराम से मिल गई थी सीट। तो हम लोग मेन्यू डिसाइड कर रहे थे कि क्या लेना है क्या नहीं। और <laughs> यहाँ पे मैंने एक बहुत ही लो क्लास एडिटिंग की थी, मैं अभी सीख रही हूँ, मुझे बहुत ज़्यादा कुछ नहीं आता है। तो यहाँ पे हम लोग ने पनीर ऑर्डर किया था। पनीर मेरे ख्याल से कढ़ाई पनीर थी और दूसरा हम लोग ने यहाँ पे मिक्स वेज वेजिटेबल्स ऑर्डर किया था, मिक्स वेज सब्ज़ी ऑर्डर की थी और साथ में रोटी थी और फिर चावल था।
एंड फिर यहाँ पे देखिए मम्मी हम लोग के लिए खाना सर्व कर रही थी और यहाँ पे तौसीफ़ की नज़र कैमरे पे पड़ गई थी। मैंने सोचा था कि मैं पूरी वीडियो शूट करूँगी, बाद में एडिट करूँगी, लेकिन उसको पसंद नहीं है कि उसका फेस आए वीडियो में। तो देखिए वो हटाने को बोल रहा था तो मुझे फिर हटाना ही पड़ा। एंड फिर खाना खा के हम लोग नीचे चले गए। नीचे घर में सबके लिए आइसक्रीम पैक करवाया, क्योंकि डिनर के लिए ऊपर आना पड़ता है और छोटे मोटे स्नैक्स के लिए या कुछ पैक कराना हो तो नीचे जाना पड़ता है। और देखिए फिर हम लोग ने फालूदा कुल्फ़ी खाई और मुझे शिवम से ज़्यादा कहीं की भी फालूदा कुल्फ़ी अच्छी नहीं लगती है। एंड यहाँ पे फ्रेंड्स हर तरह की स्वीट्स मिलती हैं और इधर मम्मी लोग आइसक्रीम पैक करवा रही थी। और नीचे बस ज़्यादा सीट्स नहीं हैं, दो ही सीट्स हैं क्योंकि बस वेटिंग के लिए है। एंड देखिए तौसीफ़ यहाँ पे छुप रहा था और बस यहाँ दो ही सीट्स हैं क्योंकि ज़्यादातर लोग आते हैं तो डिनर के लिए ही आते हैं, ऊपर ही जाते हैं, तो नीचे बस वेट करने के लिए दो सीट्स हैं। बाकी चिप्स विप्स है नीचे और कुछ ख़ास नहीं है। और अगर फ्रेंड्स आपको मेरी ये वीडियो ज़रा सी भी पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को ज़रूर से लाइक कीजिएगा। वीडियो मैं यहीं पे एंड करूँगी क्योंकि घर चली गई थी तो बहुत थक गए थे हम लोग, मैंने कुछ ज़्यादा शूट नहीं किया था। एंड फ्रेंड्स आपको आगे ऐसी बहुत सी वीडियोस मिलने वाली हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा और जो बेल आइकन है साथ में उसे भी प्लीज़ प्रेस करिएगा कि मेरी आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिल सके। आप सब अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।